Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको community tab मिला हुआ है और आप अपनी यूट्यूब वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड करने के बाद अपने community tab में भी अपनी वीडियो को पोस्ट करते हैं, अपनी वीडियो को शेयर करते हैं, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपनी यूट्यूब वीडियो को community tab में पोस्ट करने के क्या-क्या नुकसान हैं और आप करना ही चाहते हैं community tab में पोस्ट, तो उसको पोस्ट या शेयर करने का सही तरीका क्या है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप अपनी YouTube channel के ऊपर अपनी YouTube video को अपलोड करते हैं, उसके बाद आपकी वीडियो के ऊपर कुछ व्यूज़ आते हैं, YouTube उसे सजेशन में भेजता है और अगर आपकी वीडियो अच्छी होती है तो उस पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ आ जाते हैं। मान लीजिए आपकी वीडियो के ऊपर पाँच हज़ार, दस हज़ार व्यूज़ आ गए और आप सोचते हैं कि अब मैं अपनी वीडियो को community tab के अंदर भी पोस्ट कर देता हूँ, उसमें भी शेयर कर देता हूँ, तो वहाँ से भी मुझे बहुत सारे व्यूज़ आएंगे। और आप क्या करते हैं, अपनी यूट्यूब वीडियो को उठाकर अपनी कम्युनिटी पोस्ट के अंदर डाल देते हैं, community tab के अंदर डाल देते हैं। यहाँ पर आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी कि आपकी वीडियो के ऊपर जो लाइक्स हैं वो कम आ रहे हैं, व्यूज़ कम आ रहे हैं। जब आप उसे community tab के अंदर पोस्ट करते हैं, शेयर करते हैं, जो आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज़ आ रहे थे, जो लाइक्स आ रहे थे, वो आपके जब आप community tab में पोस्ट करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपकी वीडियो की जो रीच है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और जब आपकी वीडियो की रीच कम हो जाती है तो यूट्यूब आपकी वीडियो को आगे सजेस्ट नहीं करता, सजेशन में नहीं भेजता, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि इस वीडियो को लोग कम देखना पसंद कर रहे हैं। और आप क्या करते हैं कि बार-बार अपनी वीडियो को community tab में पोस्ट कर देते हैं, जिससे आपकी वीडियो की रीच बिल्कुल डाउन हो जाती है और आपकी वीडियो बिल्कुल डेड हो जाती है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि अब मैं अपनी वीडियो को यहाँ पे कैसे शेयर करूँ, प्रमोट कैसे करूँ, जिससे मेरी वीडियो पे व्यूज़ आएँ ज़्यादा से ज़्यादा, मैं इसे कैसे community tab के अंदर शेयर करूँ। तो मैं आपको उसका सही तरीका बता देता हूँ कि अगर आप अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड करने के बाद अपने community tab के अंदर भी शेयर करना चाहते हैं तो उसको आपको क्या करना है कि जब आप अपनी यूट्यूब वीडियो का थंबनेल बनाते हैं, उसी थंबनेल की तरह अगर आप चाहें तो उसी थंबनेल को ले सकते हैं या उसमें कुछ चेंज करना चाहते हैं अपनी वीडियो से रिगार्डिंग ही, उसी टाइप का थंबनेल आप बना लें और उस थंबनेल को आप स्क्वायर साइज़ में बना लें, जैसे मैंने ये बनाया हुआ है, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर। इस तरीके का उसे थंबनेल क्रिएट करके उसे आप अपने community tab में शेयर करें और उसमें डिस्क्रिप्शन के अंदर आप अपनी वीडियो का लिंक लगा दें, जो वो वीडियो है जो आपने यूट्यूब पर शेयर की है उसका लिंक आप लगा दें। इस तरीके से आप अपने community tab के अंदर अपनी वीडियो को शेयर कर सकते हैं। डायरेक्ट वीडियो शेयर नहीं करनी, आपको इस तरीके से लिंक लगा के शेयर करनी है, जिससे आपकी वीडियो पे रीच भी आएगी, आपकी वीडियो पे व्यूज़ भी आएंगे और आपकी वीडियो डेड भी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में बता दिया। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.